जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN। पूरे देश में, भारत देश में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत छः हजार रुपये वार्षिक दिए जाते हैं। यह योजना 1 दिसंबर 2018 से लागू हुई तथा 1 फरवरी 2019 को कृषक, उन्हें अब तक 2019 तक जो कृषक थे उनको इस योजना के अंदर लाभार्थी माना गया है। उन्हें अब तक 11 किस्तें प्राप्त हो चुकी हैं। किसानों के खाते में पहली किस्त 1 अप्रैल से 31 जुलाई तक डाली जाती है तथा दूसरी किस्त 1 अगस्त से 31 नवंबर के बीच तथा तीसरी किस्त 1 दिसंबर से 31 मार्च के मध्य में कभी भी डाली जा सकती है। वर्ष 2022 की पहली किस्त प्रधानमंत्री जी ने 31 मई 2022 को शिमला में ट्रांसफ़र किया था। वर्ष 2022 की दूसरी किस्त 1 सितंबर 2022 को किसानों के खाते में ट्रांसफ़र की जानी है। यह दूसरी किस्त सिर्फ उन्हीं किसानों के खाते में आएगी जिन्होंने Ekyc करा लिया है। Ekyc कराने की अंतिम तिथि अंतिम तिथि को बढ़ाकर 31 अगस्त 2022 कर दिया गया है, जिसका इन्होंने यहाँ पर देखिए मेंशन भी कर दिया है कि अंतिम तिथि 31 अगस्त 2022 है। इस तारीख तक जिन भी किसानों के Ekyc नहीं होते हैं उनको 12वीं किस्त का ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, उनकी किस्त रोक दी जाएगी। तो आपने 31 अगस्त 2022 के पहले तक अपना Ekyc जिन्होंने नहीं कराया है करवा लें। यदि जिन भी साथियों को ये लगता है कि उनका Ekyc हुआ है कि नहीं हुआ है, तो उसको चेक करने के लिए आपने PM kisan डालकर सर्च करें गूगल पर। गूगल पर PM kisan डालकर जैसे ही सर्च करेंगे, ऑफिशियल साइट का PM kisan पर क्लिक कर दें तो ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे। यहाँ पर फार्मर कॉर्नर दिया हुआ है, इसी में Ekyc नाम न्यू के नाम से एक मॉड्यूल जोड़ा गया है, इस पर आपने क्लिक करना है अपना स्टेटस चेक करने के लिए Ekyc हुआ है कि नहीं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो O T P based ekyc यहाँ पर आ जाएगा, जहाँ पर आपने आधार नंबर डालना है। मेरे पास एक कृषक का आधार कार्ड है, उसका आधार नंबर मैं यहाँ पर डाल के चेक करके आपको बताता हूँ किस तरीके से दिखाई देगा।
तो मैंने आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर सर्च दिया हुआ है, सर्च पर क्लिक कर दें तो ekyc is already done, ये देखिए ekyc is already done आ गया है, यानी कि इस कृषक का Ekyc इसने करा लिया है इन्होंने और इनका Ekyc हो गया है। इसी तरीके से आप अपना आधार नंबर डालकर यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ। यदि जिस भी व्यक्ति का ये मैसेज ना आके आधार से रजिस्टर मोबाइल नंबर मांगने के लिए वेबसाइट आगे ले जाती है तो इससे आप समझ जाइए कि आपने अभी तक Ekyc नहीं कराया है। यदि कराया है तो वो सक्सेसफुल नहीं हुआ है। तो ऐसे कृषक 31 अगस्त के पहले पहले अवश्य करा लें, नहीं तो 12वीं किश्त आपके लिए खाते में नहीं आएगी। यहाँ पहले ही ये चीज़ को बताया गया है। तो किसानों से संबंधित ऐसे ही अपडेट इस चैनल पर आते रहते हैं। नए अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you for watching. Ram Ram किसान भाइयों।